बारिश के मौसम में मिल जाएं गरम गरम क्रिस्पी से आलू के पकौड़े तो मज़ा ही आ जाए। Hello friends, welcome back to my channel BeVegwithGeet. आज मैं बनाने वाली हूँ आलू के क्रिस्पी पकौड़े। इसके लिए सबसे पहले हम चार आलू लेंगे, उन्हें छील लेंगे और फिर एक चाकू की हेल्प से उन्हें बिल्कुल पतला पतला काट लेंगे। हमें बिल्कुल पतले पतले स्लाइसेस काटने हैं, बिल्कुल भी मोटे स्लाइसेस नहीं काटने। ये देखिए, आप चाहें तो चाकू से भी काट सकते हैं या आपके पास ग्रेटर है तो आप उससे भी काट सकते हैं। ये देखिए, ये इतना पतला होना चाहिए कि आलू एकदम ट्रांसपेरेंट दिखे, क्योंकि आलू के स्लाइस अगर मोटे होंगे तो हमारे पकौड़े बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। अगर आपके पास इस तरह का कोई स्लाइसर है तो आप इससे भी स्लाइस कर सकते हैं। इससे तो फटाफट मिनट में ही सारे आलू स्लाइस हो जाते हैं। ये देखिए कितने पतले पतले आलू कटे हैं इससे, ये देखिए, और फटाफट से कट भी जाते हैं। अब इसे हम पानी में डाल देंगे ताकि ये आलू काले ना हों, ऐसे ही बने रहें। और इसे हमें तीन से चार पानी में अच्छे से वॉश करना है ताकि इसका सारा स्टार्च निकल जाए। अब हम एक अलग बोल लेंगे, उसमें तीन से चार लहसुन की कलियां ग्रेट की हुई डालेंगे, यानी कि गार्लिक, और डालेंगे थोड़ा सा अदरक जिंजर ग्रेट किया हो। उसमें डाल देंगे हम एक कप पानी और दो कटी हुई हरी मिर्च। इसे अच्छे से हम मिक्स कर देंगे। ये देखिए, अब ये पानी से ही हम बेसन घोलेंगे। इसे साइड कर देते हैं। एक बोल में हम डालेंगे दो कप बेसन। हमने चार आलू लिए हैं इसलिए दो कप बेसन लिया है। उसमें डालेंगे हम एक चम्मच नमक, एक चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच हल्दी और थोड़ी सी अजवाइन हाथ से क्रश करके हम डाल देंगे। और एक पाउच हम चिली फ्लेक्स डाल देंगे, यानी कि आधा चम्मच चिली फ्लेक्स डाल देंगे और बारीक कटा हरा धनिया डाल देंगे दो से तीन चम्मच। इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि बेसन में कोई गुठलियाँ हों तो वो ख़त्म हो जाए। अब जो हमने जिंजर गार्लिक का पानी रेडी किया था वो हम छान के इसमें डाल देंगे ताकि जिंजर गार्लिक मुंह में ना लगे पकोड़े खाते समय। अब थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के हम घोल रेडी करेंगे। सारा पानी एक साथ नहीं डालेंगे, नहीं तो बेसन में गुठलियाँ बन जाएंगी। थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और इसे हम घोलते जाएंगे। अगर आप जिंजर गार्लिक को पसंद नहीं करते तो आप उसे अवॉइड भी कर सकते हैं। ये देखिए, घोल हमारा रेडी हो गया है। दो कप बेसन में मैंने वन एंड हाफ कप पानी डाला है और बेसन हमारा ज़्यादा पतला भी नहीं है और गाढ़ा भी नहीं है। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब और घंटे का बटन दबाना ना भूलें। आपको मेरे चैनल पर हर तरह की रेसिपीज़ की वीडियोस मिल जाएंगी और वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी ज़रूर करें।
अब जो हमने आलू काट के रखे थे पतले पतले, उसे हम एक छन्नी में निकाल लेंगे ताकि उसका सारा पानी निकल जाए। अब एक कढ़ाई लेंगे, उसमें रखेंगे ऑयल, उसे मीडियम टेम्परेचर पर गर्म कर लेंगे। और जो हमने बेसन का घोल रेडी किया था उसमें हम एक चम्मच गरम ऑयल डालेंगे। इससे हमारे पकौड़े बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे। और ये आलू तो हमने छन्नी में निकाल लिए थे, इसका सारा पानी सूख गया है। अब ये आलू हम इसमें डिप करेंगे जो बेसन का घोल रेडी किया था, और हम इसे अब कढ़ाई में डाल देंगे। ऑयल मीडियम टेम्परेचर का ही गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। अगर आप हाथ से पकौड़े तलने के लिए नहीं डाल पाते तो एक फोक की हेल्प से डाल सकते हैं, सारा बेसन एक्स्ट्रा इसमें निकल जाता है। ये देखिए पकौड़े मैंने सारे कढ़ाई में डाल दिए हैं। एक बारी में छः या सात ही पकौड़े डालें, ज़्यादा नहीं डालें, नहीं तो सारे आपस में चिपक जाते हैं। फ्लेम हमें लो मीडियम ही रखनी है ताकि पकौड़े अच्छे क्रिस्पी बने। ना तो हमने इसमें चावल का आटा डाला है, ना ही कोई सोडा डाली है, फिर भी देखिए पकौड़े कितने अच्छे फूले फूले और क्रिस्पी बने हैं। इसे अलट पलट कर दोनों साइड से गोल्डन कलर आने तक हम फ्राई कर लेंगे और इसे हम एक छन्नी में निकाल लेंगे ताकि सारा ऑयल इसका छन जाए। ये देखिए कितना प्यारा कलर आया है पकौड़े का और ये एकदम क्रिस्पी और टेस्टी भी बने हैं। इसे मैं ग्रीन चटनी के साथ सर्व करने वाली हूँ। आप चाहें तो टमाटो केचप के साथ भी सर्व कर सकते हैं। आलू के पकौड़े सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। गर्मा गर्म पकौड़े हों और साथ में हो एक कप चाय। ये देखिए कितने क्रिस्पी पकौड़े बने हैं, एकदम फूले हुए और अंदर से बिल्कुल पके हुए। इसलिए हमने इसे स्लो फ्लेम पर बनाया ताकि आलू अंदर तक पक जाए। और इसमें हमने कोई चावल का आटा नहीं डाला, तो इसको आप तीन से चार घंटे रखकर भी खाएंगे तो भी ये ऐसे ही क्रिस्पी बने रहेंगे। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, घंटे का बटन दबाना ना भूलें। बाय फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।